जनपद इटावा पुलिस ने मात्र बारा घंटे के अंदर हत्या की घटना का सफल अनावरण करते हुए दो अव्यूक्तों को किया गरिफ्तार गरिफ्तार अव्यूक्तों के कपजे से एक इंट आला कतल बरामत एस एसपी इटावा के निर्देशन में एसोजी सर्विलांस टीम वा थाना बस रेहर पुलिस द्वारा संयुक्त रूप से की गई कार्यवाही यूपी ब्रेकिंग नियुद से शिवा वर्मा की रिपोर्ट दिनांक 2021 की रात में अकबरपु गाउं पर टूबल पर तीर लोग शराब पी रहे थे जिसमें एक व्यक्ति सिसुपाल नाम का था उसके टूबल पर ये घटना हुई थी और वहां पर उसके जो ही चचेरे भाई प्रिजपाल और सिवम उर्फ लालू वहां पहुंचे थे चचेरे भाई थे शातीम बैट के पी रहे थे और शराब के पैसे को लेकर के पहले से बाद उससे तव्यक्त था लेकिन उस समय इमेडियर वह रिजन था कि शराब कौन लाएगा और कौन लाया था कि उसने पैसा खर्च नहीं किया इस बात को लेकर कि बहस हो गई इस बहस कि अपस में जगड़ा हो गया और जगड़ा होने पर पास्टहागी ऑफारर जड़ रखीरी से एक दूसरी पर प्रहार करने लगे और इस एक पीरा में दो जो आपे नुक्त-ब !, पर काफ़ीर रानासी जदा घम्रता हम. कर दिया जिससे जो है उसकी काफी चोटें आई थी और चोटें के बाद जब उसको देखा इनोंने की गंभी रूप से घायल हो गया तो उसको मुर्ट करके ले जा रहे थे रास्ते में उसकी मृत्य हो गई फिर डिस्पोज करने का भी प्रयास किया डेट बॉड़ी को लेकिन बाद में किसी राहगीर दोरा देखा गया जिसके वज़ास से मामला संग्यान में आया बाद में मृतक की पहचान हो गई यह लोग छोड़के भाग गए थे और उसी मृतक की मृट साय के लिए उच की गई थी बॉड़ी को डिस्पोज आफ करने के लिए लेकिन इसमें बस प्रभाव इसमें गंफिर्दबरो पुस्ताच की गई जिसमें ब्रिशपाल और यह शिवम संदिख्द वेक्ति जिए उनसे पुस्ताच की ने गर्जयमुप्रा स्विकार भी कर लिया तथा इंट भी परामत कर ली गई है साथिशाथ इसमें वो मृट साकिल भी परामत कर गई है जिस मृट साइकिल से यह उनों बॉडी को डिस्पोज आफ करने जा रहे थे और यह बहुत ही दुखत गटना है इसमें वेक्ति की मृत्य होगा